सर्दियों में ना छोटे बच्चों को बहुत जल्दी कफ बना लेता है, बहुत जल्दी उनको सर्दी लग जाती है, या जो बड़े होते हैं ना उनके पैरों में दर्द, jodo me dard, ये सब शुरू हो जाता है। तो उनके लिए एक ख़ास तेल बनाते हैं जो दोनों के लिए फ़ायदेमंद होगा। तो यहाँ पे दो तीन कली ली हूँ लहसुन का और इसे अच्छे से काट लेंगे बारीक बारीक, चाहे तो आप इसे कूच के भी डाल सकते हैं। और अब हम लेंगे ना सरसों, सरसों का तेल, सॉरी सरसों का तेल लेंगे। यहाँ पे सरसों का तेल ही यूज़ करना है और इसे काफ़ी अच्छे से गर्म होने देंगे। और अब हम इसी में डाल देंगे लहसुन कटी हुई और इसे थोड़ा सा पकने देंगे। और ये देखिए थोड़ा सा पक गया तो अब हम डालेंगे बहुत ही सीक्रेट चीज़ जो है मेथी। तो आपको यहाँ पे मेथी एक चम्मच लेना है। अगर आप कम तेल बना रहे हैं तो कम ही मेथी ले, कम ही लहसुन ले और मेथी को भी थोड़ा सा पकने देंगे। और अब हम डालेंगे, दोनों चीज़ें पक गई है ना, तो अब डालेंगे एक चम्मच के करीब इसमें अजवाइन। तो अगर आप अजवाइन पहले डाल देंगे तो ये जल जाएगा, तो हमें जलाना नहीं है, बस इसे पकाना है। और ये देखिए इसका कलर चेंज हो रहा है और बहुत अच्छे तरीके से इसे पका लेना है एक बिल्कुल लो फ्लेम पे। और ये देखिए काफ़ी अच्छे से पक गया। तो अब हम इसे ठंडा करके और जार में रख लेंगे, मतलब किसी भी बोतल वोतल में रख लेंगे। और ये तेल बनाना बहुत आसान है, लेकिन बच्चों के लिए ना बहुत फ़ायदेमंद होता है। आप बच्चों को जब भी सर्दी लगे ना तो आप उनकी छाती पे इससे मालिश कीजिए, बहुत राहत मिलता है। और अगर बड़ों के पैरों में दर्द है ना, जोड़ों में, तो उनके लिए भी बहुत फ़ायदेमंद होता है। तो आप इसे घर पे बना सकते हैं आसानी से, घर की चीज़ों से, और सबका दिल भी जीत सकते हैं। तो चलिए आज की आपको टिप्स है ये घरेलू उपचार कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टिप्स चाहे नए रेसिपी के साथ।